Hey everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं बंगाली स्टाइल में rohu fish curry. बहुत ही Tasty लगता है। चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए एक पैन को अच्छी तरह से गर्म करें और यहाँ पे तेल ले ले। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया जिसमें मछली मैंने fry किया था, सेम तेल को मैंने इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे हम आधी चम्मच मेथी का फ़ोरन डालेंगे। जैसे मेथी में हल्का कलर चेंज होगा हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट कर लिया है और प्याज को हमें लाइट ब्राउन होने तक इसे भून लेना है। जब तक प्याज भून रहा है तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। एक चम्मच सरसों, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी का, छोटी इलायची, इन सारी चीज़ों का हम पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। अब देख सकते हो प्याज भी fry हो चुका है। अब इसमें हम मसाला डालेंगे जो हमने रेडी किया है। इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल के ले लेते हैं ताकि मसाला वेस्ट ना हो। अब साथ में कुछ ड्राई मसाला डालेंगे। एक चम्मच Kashmiri red chilli powder colour के लिए, एक बड़ी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच धनिया का पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा का पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डाल दें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। मसाले को मिलाने के बाद उसमें मैंने टमाटर डाला है। मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है और इसे अच्छी तरह से मिला के हम कवर कर देंगे ताकि मसाला fry होने के साथ साथ टमाटर भी पूरी तरह से पक जाए। इसे हम कवर कर देंगे और इसका फ्लेम लो करके आराम से इसे पकने देंगे। आपको करना क्या है, इसे बीच बीच में बस मिला लेना है जब तक कि मसाले से तेल अलग नहीं हो जाता और टमाटर पूरी तरह से गल नहीं जाता। इसे हम वापस कवर करके तब तक भूनेंगे जब तक टमाटर पूरी तरह से गल नहीं जाता। लगभग 10 मिनट के बाद आप देख सकते हो दोस्तों, इसे तेल अलग होने लगा है और टमाटर भी पूरी तरह से गल चुका है। आप चाहे तो इसका छिलका आप निकाल सकते हो, अदरवाइज़ आप इसे ऐसे भी छोड़ सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिला लें। मसाला अच्छी तरह से fry हो चुका है। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसमें मैंने लगभग 300 सौ एम एल पानी लिया है। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से पानी डालें और इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डालें क्योंकि आपको मछली इसमें डालने के बाद मछली भी ग्रेवी को अच्छी तरह से सोख लेता है, तो आप उसी हिसाब से इसमें पानी डालें और इसे कवर करके उबलने दें। आप देख सकते हो ये उबल चुका है। अब इसमें हम fry किया हुआ मछली डालेंगे। मैंने मछली में नमक हल्दी डालकर सिंपली इसे तेल में दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक fry कर लिया है। वीडियो लंबी हो जाती इसलिए मैंने फ़िश को fry करते हुए नहीं दिखाया है। अब इसे ग्रेवी में डाल दें और अच्छी तरह से मछली को ग्रेवी में डिप कर दे। अब इसे हम कवर करके मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट तक इसे हमें पकने देना है।
लगभग मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट उबालने के बाद इसे मैं चेक कर लेती हूँ। आप देख सकते हो दोस्तों, ये मछली कितना सॉफ्ट बना है। अब इसका हम फ्लेम बंद कर देंगे। अगर आपको यहाँ पे धनिया पत्ता डालना है तो आप इसमें धनिया पत्ता डालकर अच्छी तरह से मिला लें। अब इसे कवर करके इसका फ्लेम बंद कर दें और पाँच से सात मिनट बाद चेक करें। आप देख सकते हो machli curry का कितना अच्छा सा इसमें कलर आया है और ये खाने में भी उतना ही Tasty है। अगर रेसिपी अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you for.